Welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. National Water Development Agency NWDA की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2022। काफ़ी बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है because yes यहाँ पर फ्रेशर्स एलिजिबल है, ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं, परमानेंट नौकरी आपकी होने वाली है। असिस्टेंट इंजीनियर की वैकेंसी निकाली गई है, इन टोटल 9 वैकेंसी है, जहां पर सैलरी प्रोवाइड कर रहे हैं 75,000 पर मंथ, तो काफ़ी बढ़िया सैलरी प्रोवाइड कर रहे हैं। लेवल 7 का आपका पे स्केल होने वाला है। तो देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले ही बता देता हूं ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। यहां पर सिविल इंजीनियर्स अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा वाले अप्लाई नहीं कर सकते। प्लस यहां पर गेट 2020 या गेट 2021 के स्कोर के बेसिस पर अप्लाई कर सकते हो। अगर आप फिट होते हो ये क्राइटेरिया में तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहां पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुंच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। तो चलिए अब वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये ऑफिशियल पीडीएफ है, पीडीएफ की लिंक्स भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। चलो अब यहाँ पर आप देख सकते हो आज ही के दिन ये एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ है। So opening date of application is fifth March 2022, यानी आज आप अप्लाई कर सकते हो। सेकेंड, क्लोजिंग डेट कब होगा? फोर्थ अप्रैल को होगा, तो इस चीज का नोट करते हुए चलना है that assistant engineer की वैकेंसी निकली है in NWDA which comes under the ministry of Jal Shakti. आगे बात करते हैं कितनी वैकेंसी है, 9 वैकेंसी है और यहाँ पर कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन भी दे रखा है। सैलरी आपकी लेवल 7 की होने वाली है। मिनिमम एज 21 इयर्स रखा गया है, मैक्सिमम 27 तक है। रिलैक्सेशन मिल जाता है for OBC, SC, ST candidates. तो ये सारी चीज बताई गई है। आगे बात करते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन यानी compulsory qualification which is possessing the degree in civil engineering और equivalent from a recognized university और desirable experience, यानी अगर ये हो गया तो बढ़िया है, अगर नहीं हुआ तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर जो चेरी ऑन केक वाली जो रिक्वायरमेंट है that is 3 years experience in the field of irrigation and water utilization और in surveys, investigation, design, construction, operation and maintenance of irrigation projects या वर्क्स। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करें तो यहाँ पर गेट के माध्यम से सिलेक्शन होने वाला है 2020 या फिर 2021, किसी भी आप मीडियम से अप्लाई कर सकते हो, दोनों भी डालना है इसको डाल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और फिर डिपेंड करता है उसके बाद अगर बहुत ज़्यादा लोग रहे तो फिर पर्सनल इंटरेक्शन होगा यानी कुछ इंटरव्यू होगा, या अगर वो नहीं हुआ तो सीधा document verification to get the final panel and you will get selected. अच्छा, एप्लीकेशन फीस यहाँ पर होने वाली है which is eight four zero, eight hundred and forty होने वाली है for general and OBC. But अगर आप एससी, ईडब्ल्यूएस या वुमेन कैटेगरी में आते हो उस केस में 500 रुपीज़ आपको फीस पे करना है। The application processing fees shall not be accepted in any other form, तो यहाँ पर ऑनलाइन ही आपको पे करना है। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो once you have paid online, फिर बाद में आप रिफंड नहीं करवा सकते क्योंकि यहाँ पर ये मेंशन किया गया है। चलो, तो मुझे लगता है सारी चीज़ क्लियर है। अगर आपको अप्लाई करना है तो ये अप्लाई करने का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, जा करके आप अप्लाई कर सकते हो।
और फिर ये सारी चीज़ है, आप पढ़ लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और मुझे जो इंपॉर्टेंट लगा वो यहाँ पर ये लगा कि इन्होंने कहा है अगर आप गलत फॉर्म फिल कर लेते हो ना कहीं पर और आप बाद में चाहते हो कि रेक्टिफिकेशन हो तो वो हो नहीं पाएगा, है ना। और इनकम्प्लीट पार्शियल फॉर्म ये सब अगर आप भर चुके हो तो फिर बाद में वो फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, पैसे भी गए, फॉर्म भी रिजेक्ट हो गया। तो ये काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ यहाँ पर बताई है। जनरली आप मिस्टेक करते हो तो ये सारी चीज़ बताई गई है, please make a note of it. And अगर आपको कुछ क्वेरी है तो क्वेरी के लिए इनके पास हेल्प डेस्क है, तो आप ईमेल आईडी से उनको पोस्ट कर सकते हो क्वेरीज, या नंबर दिया गया है कॉल कर सकते हो। मुझे लगता है सारी चीज़ क्लियर है। And yes, that's it for today. अगर वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना इस वीडियो को ताकि बाकी लोगों की भी मदद हो सके। चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसे ही रेगुलर Job Updates के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Up till then take care, bye bye for now, see ya.